Hello everyone, welcome back, welcome to civil services study YouTube channel. Test number 153 है फॉर यूपीएससी प्रीलिम्स 2019 एग्जामिनेशन के लिए। समय कम है, अच्छे से रिवीजन करते रहिए, जितना रिवीजन करोगे आप लोगों के काम आएगा। हेमावती, अमरावती, कावेरी, बताइए किसकी सहायक नदियां हैं? कृष्णा, कावेरी, महानदी या गोदावरी। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बताया भी होगा पहले, बताइए जल्दी कमेंट करके। देखिए, मैं Unacademy पर लाइव पढ़ाता हूँ, उसमें मैंने आपके लिए एक स्पेशल कोर्स वहाँ पर किया है Unacademy के साथ मिलकर, तो वहाँ उसका लिंक मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया है और Telegram पर भी डाल दिया है, तो अच्छे से उसको विज़िट कर लो। और मोस्ट इंपॉर्टेंट है जीएस सभी परीक्षाओं के लिए, जैसा आपको दिख रहा होगा यूपीएससी सिविल सेवा, अगर आपको आईएएस बनना है, आपको आईपीएस बनना है, आपको आईएफएस बनना है, असिस्टेंट कमांडेंट एग्जाम देना हर साल होता है। और सीडीएस के अगर कोई एग्ज़ाम दे रहा हो, दिन एक साल में दो बार आता है ये। आईएफएस का एग्ज़ाम, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस, ये यूपीएससी प्रीलिम्स के साथ ही होता है। ऑल स्टेट पीसीएस में की जो परीक्षाएं होती हैं, ऑल कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम, सभी में जीएस से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं। तो इसके लिए जो पॉलिटी का क्रैश कोर्स है, मेरा रेफरल कोड है सुशील डबल वन, उसका यूज़ करोगे तो आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। बाकी यूट्यूब पर तो है ही अपना, और Unacademy पर जो प्रीवियस ईयर के प्रश्न है उनकी भी टेस्ट सीरीज चल रही है, तो उसका लिंक भी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसको भी जाके विजिट कर लो। और पेपर में बैठने से पहले जितना ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन हो जाए प्रीवियस ईयर के प्रश्नों का कंप्लीट कर जाना। ज्योग्राफी वहाँ पर ख़त्म होने वाला है, इसके बाद देखते हैं जनरल साइंस स्टार्ट करते हैं। तो फॉलो जरूर कीजिए मेरे को Unacademy पर। चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट। तो क्वेश्चन नंबर वन है, भारत के भौगोलिक भारत के भौतिक भूगोल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है, मतलब गलत है। कार्डमम पहाड़ियाँ अन्नामलाई पहाड़ियों के दक्षिण में हैं। तो कार्डमम पहाड़ियाँ मान लीजिए ये हो गई, तो अन्नामलाई पहाड़ियाँ ये हो गई ऊपर, तो दक्षिण में है, करेक्ट है। महादेव पहाड़ियाँ मध्य भारत में स्थित है, मध्य प्रदेश में, करेक्ट है। मिकिर पहाड़ियाँ ब्रह्मपुत्र नदी के दक्षिण में, ब्रह्मपुत्र नदी ये बहती है यहाँ मान लीजिए, तो मिकिर पहाड़ियाँ कहाँ पर हैं, यहाँ पर हैं दक्षिण में, तो ये भी करेक्ट है। डफला पहाड़ियाँ मिरी और अबोर पहाड़ियों के मध्य में है। देखिए ये गलत है, जो डफला पहाड़ी, जो मिरी पहाड़ी है ना, वो डफला और अबोर के बीच में, ऐसा नहीं कि डफला मिरी और अबोर के बीच में। तो जो मिरी पहाड़ियाँ हैं वो डफला और अबोर पहाड़ियों के मध्य में स्थित हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, हाल ही में चीन ने कृत्रिम चंद्रमा प्रक्षेपित करने की घोषणा की है, इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह रात्रि में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को संभव बनाने हेतु प्रक्षेपित किया जाएगा। देखिए ये तो नेचुरल प्रोसेस है, ऐसा कैसे हो सकता है कि आर्ट प्रकाश संश्लेषण कर दे, गलत है ये। यह चंद्रमा के प्रकाश से अधिक प्रकाश उत्पन्न करेगा। ऐसी चीज़ देखिए बनाई जा सकती है। चंद्रमा का प्रकाश कितना होता है रात में, कम ही होता है, उससे ज़्यादातर ट्यूबलाइट प्रकाश दे देती है अपना रूम वाली। तो ये करेक्ट है, ये आठ गुना, कम से कम सात से आठ गुना आर्टिफिशियल इन्होंने चंद्रमा बनाया, मून बनाया है, जो क्या करेगा, बिजली की खपत को कम करेगा।
तो चीन 2020 तक शहरी क्षेत्रों में स्ट्रीट लाइट और बिजली पर होने वाले खर्चे को कम करने के लिए एक कृत्रिम चंद्रमा प्रक्षेपण करने की योजना बना रहा है। इसकी रोशनी चंद्रमा की वास्तविक रोशनी की लगभग आठ गुना अधिक होगी। क्वेश्चन नंबर थ्री है, वह विद्वान, वह एक महान निर्माता था। उसने विजयनगर के निकट एक नया शहर बसाया और एक विशाल तालाब भी खुदवाया, जिसका उपयोग सिंचाई के लिए भी किया जाता था। वह तेलुगु एवं संस्कृत का मेधावी विद्वान था। तेलुगु और संस्कृत का महा मेधावी विद्वान किसकी बात हो रही है? एक ही आदमी हो सकता है इनमें से, वो है कृष्णदेव राय। तो उपयुक्त विवरण कृष्णदेव राय का फिर से पढ़ लेना। चौथा प्रश्न है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णय के अनुसार नोटा का उपयोग निम्नलिखित में से किस या किन चुनावों में किया जा सकता है? तो लोकसभा के चुनाव में किया जा सकता है, विधानसभा के चुनाव में किया जा सकता है, राज्यसभा में नहीं किया जा सकता, विधान परिषद में नहीं किया जा सकता। आंसर हो जाएगा वन। तो नोटा का मतलब है उपयुक्त में से कोई नहीं। सभी के विरुद्ध मत के रूप में भी जाना जाता है इसको। हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने यह नियम बनाया है कि नोटा विकल्प का उपयोग राज्यसभा चुनावों में नहीं किया जा सकेगा। नोटा विकल्प केवल प्रत्यक्ष चुनावों में लागू होगा तथा अप्रत्यक्ष चुनावों जैसे राज्यसभा, विधान परिषद इनमें लागू नहीं होगा। याद रखिएगा, क्योंकि हाल ही में चुनाव संपन्न हुए हैं। निम्नलिखित में से कौन सी कावेरी की सहायक नदियाँ हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट है जितनी भी सहायक नदियाँ, कावेरी की सारी सहायक नदियाँ कवर करा रखी हैं मैंने, गंगा की सारी कवर करा रखी हैं, ब्रह्मपुत्र की सारी नदियाँ आपको कवर करा रखी हैं, गोदावरी की सारी नदियाँ कवर करा रखी हैं। फिर से प्रश्न आया, गलत मत करना। तो इतनी बार बताया है कि प्राणहिता गोदावरी की सहायक नदी है। प्राणहिता, बेनगंगा, पेनगंगा, मंजीरा, ये गोदावरी की सहायक नदी है। तो एक की वजह से पूरा ऑप्शन आप सही कर ले जाते अगर आपको पता होता कि प्राणहिता कावेरी की नहीं गोदावरी की सहायक नदी है। तो कर दो एलिमिनेट तीसरे को, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। आंसर आसानी से आपका निकल गया है पहला और दूसरा। अमरावती, हेमावती, कावेरी, ये कावेरी की सहायक नदियां हैं। मूसी कृष्णा की सहायक नदी है, तो ये भी गलत है। तो काबिनी, सुवर्णवती, भवानी, अमरावती, हेरंगी, हेमावती, सिमसा और अर्कावती कावेरी की सहायक नदियां हैं। प्राणहिता गोदावरी की सहायक नदी है और मूसी कृष्णा की सहायक नदी है। अब इसमें देख लो दाईं तरफ से और बाईं तरफ से मिलने वाली कौन सी है। तो काविनी, सुवर्णवती, भवानी, अमरावती, ये चार तो दाईं ओर से मिलने वाली हो गई कावेरी में। काबिनी, सुवर्णवती, भवानी, अमरावती दाईं ओर से मिलने वाली, और हेरंगी, हेमावती, सिमसा और अर्कावती, हेरंगी, हेमावती, सिमसा और अर्कावती ये बाईं ओर से मिलने वाली हो गई। याद रखना इनको।
छठा प्रश्न है, इल्तुतमिश ने अपने राजकीय सुधार कार्यों के लिए निम्नलिखित में से कौन से सुधारात्मक कार्य किए थे? इक्ता प्रणाली को लागू करना, राजधानी का स्थानांतरण। तो राजधानी ले गया था ये लाहौर से दिल्ली, करेक्ट है। और इक्ता प्रणाली भी इसने लागू की थी दिल्ली सल्तनत में पहली बार। आंसर हो जाएगा सी, वन और टू दोनों। तो इक्ता प्रणाली दिल्ली सल्तनत में पहली बार इल्तुतमिश द्वारा ही लाई गई थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इतनी बार आपको रिवीजन करवा रहा हूँ मैं। इस प्रणाली में वेतन के बदले अधिकारियों को दी जाती थी भूमि, याद रखना, उल्टा कर देगा, भूमि के बदले वेतन दिया जाता था, गलत। वेतन के बदले भूमि दी जाती थी। इक्ता को बलि या मुक्ति कहा जाता था, ये भी याद रखो। इल्तुतमिश का कार्यकाल देख लो, बारह से दस से लेकर बारह सौ छत्तीस, राजधानी लाहौर से लेकर चला गया था दिल्ली। सातवां प्रश्न है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो जम्मू कश्मीर में सतीश धवन अंतरिक्ष विज्ञान केंद्र स्थापित करेगा। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधियों से वो जुड़ा होगा? महासागरीय संसाधन प्रबंधन, प्राकृतिक संसाधनों के धारणीय उपयोग हेतु भूस्थानिक आंकड़ों का विश्लेषण। तो देखिए, महासागरीय संसाधनों का प्रबंधन से कोई मतलब नहीं है इसका। प्राकृतिक संसाधनों के धारणीय उपयोग हेतु भूस्थानिक आंकड़ों का विश्लेषण ये करेगा, केवल दूसरा सही है यहाँ पर। तो यह केंद्र इस क्षेत्र के विकास हेतु उभरती हुई भूस्थानिक एवं अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी की आवश्यकताओं की पूर्ति करेगा। इस केंद्र में प्राकृतिक संसाधनों के धारणीय उपयोग एवं भू प्रयोग प्रतिरूप में आयोजन के सहायता हेतु भूस्थानिक आंकड़ों के विश्लेषण की सुविधा होगी। महासागरीय संसाधन प्रबंधन इसकी कार्रवाई में शामिल नहीं है। आठवां प्रश्न, निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है। खेल पदक विजेता और यह है खेल प्रतिस्पर्धा। यह प्रश्न सिविल सेवा परीक्षा में नहीं पूछा जाएगा क्योंकि स्पोर्ट्स से संबंधित प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं यूपीएससी की सिविल सेवाओं में। यह प्रश्न आपको रिवाइज, इसको रिजर्व रख लीजिए। असिस्टेंट कमांडेंट अगर किसी को एग्जाम देना हो उसमें बहुत स्पोर्ट्स से प्रश्न होते हैं, या फिर Uttar Pradesh public service commission या फिर किसी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। तो राही सरनोबत और एक है स्वप्रा वर्मन। राही सरनोबत महिलाओं की 25 मीटर एयर पिस्टल से संबंधित है और स्वप्रा वर्मन महिलाओं में हेप्टा, हेप्टाथेनाल से संबंधित है। तो और इन्होंने एशियाई खेल 2018 में स्वर्ण पदक जीता है। युग्म इसका गलत है दोनों, क्योंकि इंटरचेंज कर दोगे तभी सही होगा। तो स्वर्ण पदक जीता है दोनों की दोनों। राही सरनोबत निशानेबाज है और स्वप्रा वर्मन एथलीट है, एथलेटिक्स है। तो राही सरनोबत ने 25 मीटर एयर पिस्टल में गोल्ड जीता और महिलाओं की हेप्टाथेलान में एथलेटिक्स में स्वप्रा बर्मन ने गोल्ड जीता और दोनों की दोनों एशियन गेम में इंडिया का नाम रोशन करने वाली युवती महिलाएँ हैं। भगवान महावीर से संबंधित निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। महावीर इक्ष्वाकु वंश के थे, वे जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर थे। तो महावीर इक्ष्वाकु वंश के थे, करेक्ट है। चौबीसवें तीर्थकर भी थे, करेक्ट है। तेईसवें पार्श्वनाथ थे, ये भी करेक्ट है। पहले ऋषभ देव थे। तो ये तीर्थकर में कुछ तीन याद कीजिए, बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम में। एक तो प्रथम याद कीजिए ऋषभ देव को, और तेईसवां याद कीजिए पार्श्वनाथ को, और चौबीसवां याद कीजिए महावीर स्वामी को। बहुत पूछा जाता है, बहुत बार महावीर स्वामी को कभी पहले स्थान पर रख देगा, कभी तेईसवें स्थान पर रख देगा, गलत हैं दोनों के दोनों। पहले पर ऋषभ देव, तेईसवें पार्श्वनाथ, चौबीस में है महावीर अंतिम। दोनों करेक्ट है यहाँ पर, क्योंकि इक्ष्वाकु वंश से भी थे वो। तो महावीर इक्ष्वाकु वंश से थे। महावीर जयंती वर्धमान महावीर के जन्म का प्रतीक, जो जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थकर थे, जिन्होंने तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ का स्थान लिया था। अंतिम प्रश्न देखते हैं। शहरी आधारभूत अवसंरचना में सुधार के लिए अटल नवीकरण और शहरी परिवर्तन मिशन अमृत शुरू किया गया। अमृत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो अमृत परियोजना के नियोजन और कार्यान्वयन में राज्यों को समान साझेदारी बनाता है, करेक्ट है पहला। हृदय योजना के अंतर्गत शहरी विकास मंत्रालय द्वारा विरासत शहरों के रूप में वर्गीकृत सभी शहरों या नगरों को अमृत के अंतर्गत शामिल किया गया है। हाँ तो करेक्ट है, ये भी दोनों के दोनों सही हैं। तो अमृत में शामिल या अमृत में शामिल शहरों की श्रेणी नीचे दी गई है। एक लाख से अधिक जनसंख्या वाले सभी शहरों और कस्बों को शामिल किया जाएगा। सभी राजधानी शहर या राज्यों के कस्बे, संघ शासित प्रदेश या क्षेत्र जो उपयुक्त इसमें शामिल नहीं है। ओ इस पर ध्यान देना। देखिए, एक लाख से अधिक जनसंख्या वाले सभी शहरों को इसमें शामिल किया जाएगा। सभी राजधानी शहर, राज्यों के कस्बे, संघ राज्य क्षेत्र इसमें शामिल ही नहीं है। मतलब जितनी भी कैपिटल है ना, उनको शामिल नहीं किया गया इसमें। विरासत शहरों के रूप में वर्गीकृत शहर और कस्बे इसमें शामिल हैं, और पर्वतीय राज्य, द्वीप समूह और पर्यटन स्थलों के दस शहर इसमें शामिल हैं। हृदय योजना के अंतर्गत शहरी विकास मंत्रालय, मंत्रालय का नाम याद रखिए, शहरी विकास मंत्रालय द्वारा विरासत शहरों के रूप में वर्गीकृत सभी शहरों या नगरों को अमृत के अंतर्गत शामिल किया जाएगा। तो दस के दस प्रश्न कंप्लीट हो गए हैं। अच्छे से इनका रिवीजन करना, फॉलो जरूर करना मेरे को Unacademy पर। प्रीवियस ईयर को प्रश्नों की टेस्ट सीरीज चल रही है, छोड़ना मत उसको, अच्छे से रिवाइज करके जाना। आप देखेंगे कि कैसे एक प्रश्न के साथ दूसरा प्रश्न इंटरलिंक हो रहा है साल दर साल। Thanks for watching this video, thank you.